Good morning students. तो आज हम tenth Hindi medium subject science का चैप्टर वन करने वाले हैं और चैप्टर वन का नाम है रासायनिक अभिक्रियाएँ एवं समीकरण। चलिए एक्सरसाइज से शुरू करते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर वन, वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है? उत्तर, वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को इसलिए साफ किया जाता है क्योंकि इसकी ऊपरी सतह पर लगे धूल कण आदि साफ हो जाए और मैग्नीशियम की सतह हवा के प्रत्यक्ष संपर्क में आ सके। बेसिकली मैग्नीशियम की एक रिबन काइंड स्ट्रक्चर होता है, उसे जलाने से पहले हम साफ करते हैं। जलाने के लिए बच्चों ऑक्सीजन ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है, इसलिए जब हम रिबन को साफ कर देंगे तो उसके ऊपर उपस्थित धूल कण सारी चीज़ें साफ हो जाएंगी और मैग्नीशियम डायरेक्ट हवा के संपर्क में, मतलब कि ऑक्सीजन के संपर्क में आ जाएगा, जिससे वो इजीली जल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए संतुलित समीकरण लिखिए। Hydrogen plus chlorine is equal to hydrogen chloride. जब आप हाइड्रोजन को क्लोरीन से मिलाते हैं तो बच्चों क्या बनता है? H C L, hydrogen chloride. Second, barium chloride plus aluminium sulphate is equal to barium sulphate plus aluminium chloride. Barium chloride का क्या फॉर्मूला होता है बच्चों? B A C L two. And aluminium sulphate का क्या फॉर्मूला होता है? A L two S O four whole thrice. यहाँ पर बेरियम क्लोराइड और एल्यूमिनियम सल्फेट को मिलाने पर हमें बेरियम सल्फेट और एल्यूमिनियम क्लोराइड मिलते हैं। थर्ड है सोडियम प्लस जल is equal to sodium hydroxide plus hydrogen. Sodium का फॉर्मूला होता है Na, जल का होता है H2O। जब आप सोडियम को जल से मिलाते हैं तो हमें मिलता है सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH प्लस साथ ही साथ कौन सी गैस रिलीज होगी? H2, hydrogen gas. Next question है, निम्नलिखित अभिक्रियाओं के लिए उनकी अवस्था के संकेतों के साथ संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए। पहला, जल में बेरियम क्लोराइड BaCl2।
तथा sodium sulphate NaSO4 whole thrice के विलयन अभिक्रिया करके सोडियम क्लोराइड का विलयन तथा अघुलनशील बेरियम सल्फेट का अवक्षेप बनाते हैं। तो इसे आप रासायनिक अभिक्रिया से कैसे प्रदर्शित करेंगे बच्चों? बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला होता है BaCl2 plus sodium sulphate का फॉर्मूला होता है Na2SO4 whole thrice. इन दोनों इन दोनों से मिलके क्या बनेगा बच्चों? Na के साथ Cl जुड़ जाएगा, ये दोनों आपस में मिलाकर के NaCl बनाएंगे प्लस BaSO4 बन जाएगा। नेक्स्ट इज सोडियम हाइड्रोक्साइड का विलयन जल में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के विलयन जल में से अभिक्रिया करके सोडियम क्लोराइड का विलयन तथा जल बनाते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड का क्या फॉर्मूला होता है बच्चों? NaOH। NaOH की अभिक्रिया किससे होगी? हाइड्रोक्लोरिक एसिड से होगी, दैट मीन्स HCl से होगी। तो इन दोनों से मिलकर क्या बनेगा? NaCl plus H2O। Next question fourth, किसी पदार्थ X के विलयन का उपयोग सफ़ेदी करने के लिए होता है, तो उस पदार्थ X का नाम बताइए तथा इसका सूत्र लिखिए। आपको यह बताना है कि किस पदार्थ का उपयोग सफ़ेदी करने के लिए किया जाता है। सफ़ेदी मतलब पुटिंग, जो घरों में पुटिंग होती है वाइट कलर की, तो किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? पदार्थ का नाम है कैल्शियम ऑक्साइड, या आम बोलचाल की भाषा में इसे हम चूना कहते हैं, और इस पदार्थ का सूत्र होता है CaO। सेकंड, ऊपर एक में लिखे पदार्थ X की जल के साथ अभिक्रिया लिखिए। हमने X का मान बता दिया, क्या होगा? CaO होगा। अब इसकी अभिक्रिया हमें जल के साथ करानी है, that means CaO plus H2O। अब इन दोनों से मिलने के बाद क्या बनेगा बच्चों? CaOH whole twice, calcium hydroxide. आम बोलचाल की भाषा में इसे बुझा चूना कहते हैं, प्लस कुछ ऊष्मा यहाँ पे रिलीज होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ, क्रियाकलाप 1.7 में एक परख नली में एकत्रित गैस की मात्रा दूसरी से दोगुनी क्यों है? उस गैस का नाम बताइए। उस गैस का क्या नाम है बच्चों? हाइड्रोजन। क्वेश्चन नंबर सिक्स, नीचे दी गई अभिक्रिया के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? यहाँ पे आपको एक रासायनिक अभिक्रिया दी गई है, उससे रिलेटेड कथन दिए गए हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन गलत है।
अभिक्रिया है 2PbO सॉलिड स्टेट में, जो ये ब्रैकेट में S लिखा है उसका मतलब है कि ये सॉलिड है, ठोस अवस्था में है, प्लस कार्बन सॉलिड स्टेट में is equal to 2PB solid state में plus carbon dioxide gaseous form में है। तो यहाँ पे कौन सा कथन गलत है? सीसा अपचयित हो रहा है, यह कथन गलत है क्योंकि यहाँ पे सीसा अपचयित नहीं हो रहा, सीसा उपचयित हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Fe2O3 plus two A L is equal to A L two O three plus two F E। ऊपर दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की अभिक्रिया है यह आपको बताना है। तो यह अभिक्रिया विस्थापन है। विस्थापन अभिक्रिया के अंतर्गत एक Al यहाँ से निकल के O3 के साथ क्रिया करेगा और आयरन अलग से बन जाएगा, इसलिए Fe2O3 plus two A L is equals to होगा A L two O three. अब क्योंकि एल्यूमिनियम ने सिंगल स्टेट से हट करके ऑक्सीजन के साथ मिलकर अभिक्रिया कर ली है, दैट मीन्स वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर विस्थापन कर चुका है, इसलिए इस क्रिया को विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। और अगर ऐसा दो बार हो जाए बच्चों तो मतलब जैसे एल्यूमिनियम ने किया है ऐसे ही कोई और तत्व भी कर ले तो उसे द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, लौह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक एसिड डालने से क्या होता है? आंसर है हाइड्रोजन गैस एवं आयरन क्लोराइड बनता है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है? रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है? उत्तर, जिस रासायनिक समीकरण में अभिकारक एवं उत्पादों के कुल द्रव्यमान समान हो तो वह समीकरण संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाता है। इसे एग्जाम्पल से समझते हैं बच्चों। एग्जाम्पल है Zn मतलब zinc plus H two S O four is equal to Z N S O four plus H two. यहाँ पर हमें देखना है कि लेफ्ट हैंड साइड पे क्या लिखा गया है, Z N plus H two S O four, और राइट हैंड साइड पे क्या लिखा गया है, Z N S O four plus H two. अगर हर एक तत्व की मात्रा दोनों तरफ समान है तो यह समीकरण संतुलित है। देखिए कैसे चेक करते हैं। जिंक को देखो, Zn, यहाँ पे एक जिंक है और इधर भी एक जिंक है, ठीक है। नेक्स्ट तत्व हाइड्रोजन को देखते हैं। हाइड्रोजन यहाँ पे दो है, H2, तो यहाँ पे भी दो ही होने चाहिए, बिल्कुल यहाँ भी दो है। SO4 सिंगल है यहाँ पे और यहाँ पे भी SO4 सिंगल है, अतः दिया गया समीकरण संतुलित समीकरण है।
द्रव्यमान संरक्षण के नियम को संतुष्ट करने के लिए रासायनिक समीकरण संतुलित करना आवश्यक है। और द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या कहता है बच्चों? कि कोई द्रव्यमान ना तो बनाया जा सकता है, ना ही मिटाया जा सकता है, ना उसे नष्ट किया जा सकता है, बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में बदला जा सकता है। मतलब द्रव्यमान क्रिया से पहले और अभिक्रिया होने के बाद बराबर होना चाहिए, क्योंकि ना वह कम हो सकता है ना ज़्यादा होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर 10 है अभिक्रिया से पहले तो अभिक्रिया के बाद भी 10 ही रहना चाहिए। नेक्स्ट इज द्विविस्थापन। बच्चों मैंने पहले आपको विस्थापन बताया, अब यह द्विविस्थापन है। Example Na2SO4 plus BaCl2 is equal to BaSO4 plus 2NaCl। यहाँ पे दो तत्व विस्थापन कर रहे हैं, इसलिए इसे हम द्विविस्थापन कहते हैं। देखिए Na यहाँ से हटके Cl के साथ मिलकर के क्या बनाएगा, 2NaCl, ठीक है, और SO4 Ba के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाएगा, BaSO4। यहाँ पर दोनों ही ने अपना विस्थापन किया है, इसलिए इस अभिक्रिया को द्विविस्थापन कहेंगे। क्वेश्चन नंबर 10, निम्न कथनों को रासायनिक समीकरण के रूप में परिवर्तित कर उन्हें संतुलित कीजिए। 1, नाइट्रोजन हाइड्रोजन गैस से संयोग करके अमोनिया बनाता है। नाइट्रोजन बच्चों क्या होगा, N2, hydrogen क्या होगा, H2। इन दोनों को आपस में जब हम मिलाएंगे तो NH3 बनता है। NH3 को क्या कहते हैं, अमोनिया कहते हैं। सेकेंड, हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का वायु में दहन होने पर जल एवं सल्फर डाइऑक्साइड बनता है। हाइड्रोजन सल्फाइड का क्या फॉर्मूला होगा बच्चों, H2S। और वायु में दहन, दहन के लिए क्या आवश्यक होता है, ऑक्सीजन आवश्यक होता है। मिलकर के क्या बनेगा बच्चों, H2 यहाँ से हटेगा और O यहाँ से हटेगा, मिलकर बनाएंगे H2O प्लस क्या बच जाएगा, SO2। एल्यूमिनियम सल्फेट के साथ अभिक्रिया कर बेरियम क्लोराइड, एल्यूमिनियम क्लोराइड एवं बेरियम सल्फेट का अवक्षेप देता है। Aluminium sulphate Al2SO4 whole thrice plus BaCl2 क्या मिलके बनेगा, AlCl3 aluminium chloride plus BaSO4 barium sulphate. और इसी अभिक्रिया को संतुलित करने के लिए बेरियम क्लोराइड के 3 मॉलिक्यूल्स लगेंगे, सिमिलरली एल्यूमिनियम क्लोराइड के 2 लगेंगे एंड बेरियम सल्फेट के भी 3 लगेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, पोटेशियम धातु जल के साथ अभिक्रिया करके पोटेशियम हाइड्रोक्साइड एवं हाइड्रोजन गैस देती है। पोटेशियम का क्या फॉर्मूला होता है बच्चों, K। जल का क्या होता है, H2O। आपस में मिलके क्या बनाएंगे, KOH, यानी कि पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। और बचा क्या बच्चों, सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोजन। नेक्स्ट, जो अभिक्रिया है यह संतुलित लिखी गई है। Two K plus two H two O is equal to two K O H plus H two. Question number eleven, निम्न रासायनिक समीकरण को संतुलित कीजिए। अब ये ए बी सी आप लोगों के लिए होमवर्क है, इन्हें आप मन से करके देखेंगे। ठीक है बच्चों, कैसे करेंगे मैंने आपको बता दिया है। एल एच एस को आर एच एस से इक्वल करना है। हर तत्व के मॉलिक्यूल्स के नंबर देखेंगे। जैसे पहले वाले में देखें आप, हाइड्रोजन के अगर दो है तो यहाँ पे भी हाइड्रोजन के दो होने चाहिए और यहाँ पे भी दो है तो ओवरऑल चार होने चाहिए। ठीक है, ऐसे आप सारे करके देखेंगे A B C D. Question number twelve, निम्न अभिक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का क्या फॉर्मूला होगा? C A O H whole twice plus carbon dioxide का क्या फॉर्मूला होगा? सी ओ टू। इनसे मिलकर क्या बनेगा बच्चों? C A C O three, that means calcium carbonate plus H two O. Next B, zinc plus silver nitrate. Zinc का फॉर्मूला जेड एन होगा प्लस सिल्वर नाइट्रेट का फॉर्मूला होगा A G N O three. इनसे मिलकर क्या बनेगा बच्चों? Zinc nitrate, Z N N O three whole twice plus silver release होगा। Next aluminium plus copper chloride is equal to aluminium chloride plus copper. Aluminium जब copper chloride that means C U C L two से अभिक्रिया करता है तो मिलकर एल्यूमिनियम क्लोराइड बनाता है, साथ ही साथ कार्बन कॉपर बनता है। सेम सिमिलरली डी ऑप्शन आप अपने मन से करेंगे। सॉल्यूशन हम आपको प्रोवाइड कर दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न अभिक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए एवं प्रत्येक अभिक्रिया का प्रकार बताइए। यहाँ पे आपको संतुलित भी लिखना है, साथ ही साथ बताना है कि अभिक्रिया का प्रकार क्या है। First A, potassium bromide K B R plus barium iodide B A I two is equal to potassium iodide K I plus barium bromide B A B R two. Similarly B, C and D आप अपने मन से करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ऊष्माक्षेपी एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया का क्या अर्थ है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया वह अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा उत्सर्जित होती है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है। ऐसी रासायनिक अभिक्रिया बच्चों जिसमें ऊष्मा रिलीज होती है, उत्सर्जित मतलब निकलती है, उन्हें हम ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। Example, calcium oxide plus Water is equal to calcium hydroxide plus some energy. CaO plus H2O is equals to CaOH whole twice plus ऊष्मा। नेक्स्ट, ऊष्मा शोषी अभिक्रिया, यह इसकी उल्टी अभिक्रिया कहलाती है। वह अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा का अवशोषण होता है ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहलाती है। बर्फ प्लस ऊष्मा इज इक्वल्स टू जल। बर्फ में ऊष्मा मिलेगी तभी तो वह पानी बनेगा पिघल के, इसलिए इसमें ऊष्मा का अवशोषण होता हुआ है। क्वेश्चन नंबर 15, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं? ऊष्माक्षेपी मतलब कि जिसमें ऊष्मा निकलती है। श्वसन एक मंद दहन ऑक्सीकरण की अभिक्रिया है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड, जल वाष्प एवं एटीपी एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट के रूप में ऊष्मा निकलती है, इसलिए इसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। बच्चों, श्वसन का मतलब ही ये होता है कि जो हमने ऑक्सीजन इनहेल की है, साथ ही साथ हम जो खाना खा रहे हैं उनके मिनरल्स के साथ वो ऑक्सीजन मिलके ऑक्सीडेशन करे and at the end ATP बनाए। जो एनर्जी होती है वो एटीपी के फॉर्म में होती है। एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। ये हमारी एनर्जी होती है, इसलिए यहाँ पे हमने एनर्जी बनाई, ये अभिक्रिया उष्मा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, वियोजन अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया के विपरीत क्यों कहा जाता है? इन अभिक्रियाओं के लिए समीकरण लिखिए अथवा वियोजन व संयोजन अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाइए। वियोजन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रियाओं में एकल अभिकर्मक टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद बनाते हैं। Example CaCO3 is equal to CaO plus CO2। क्या होती है वियोजन अभिक्रिया? जिसमें एक ही अभिकर्मक, मतलब जो पार्टिसिपेंट एक ही है, वह टूट करके दो या दो से अधिक प्रोडक्ट या उत्पाद बनाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल में CaCO3 टूटकर क्या बना रहा है? CaO plus CO2, तो इन्हें हम वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। सेकेंड, संयोजन अभिक्रिया। संयोजन अभिक्रिया, संयोजन बच्चों नाम से ही पता चल रहा है इसमें कुछ मिल रहा है, वेयर is वियोजन उल्टा, मतलब कुछ दूर दूर हो रहा है। संयोजन अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकर्मक जुड़कर एक सिंगल उत्पाद बनाते हैं, जैसे कि CaO plus CO2 is equal to CaCO3। और हमें यहाँ पे पता चल गया कि यह आपस में एक दूसरे की उल्टी अभिक्रियाएं हैं। क्वेश्चन नंबर 17, उन वियोजन अभिक्रियाओं के एक एक समीकरण लिखिए जिनमें ऊष्मा, प्रकाश एवं विद्युत के रूप में ऊर्जा प्रदान की जाती है।
जैसे कि फर्स्ट CaCO3, इसमें ऊष्मा हम देंगे तभी तो वो टूटेगा, टूट के बनेगा CaO plus CO2। Second, electricity विद्युत किसमें देना पड़ता है? पानी में देना पड़ता है बच्चों, इसलिए H2O break down होता है हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन में। थर्ड है 2AgCl सिल्वर क्लोराइड, इसमें सूर्य प्रकाश की जरूरत पड़ती है और सूर्य प्रकाश की जरूरत पड़ने के बाद क्या मिलता है? 2Ag प्लस क्लोरीन। विस्थापन एवं द्विविस्थापन अभिक्रियाओं में क्या अंतर है? इन अभिक्रियाओं के समीकरण लिखिए। विस्थापन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया में एक तत्व दूसरे तत्व को उसके लवण से अलग कर उसका स्थान स्वयं ले लेता है, जैसे कि Fe plus CuSO4 is equals to FeSO4 plus Cu। यहाँ पे देखिए एक तत्व यानी Fe, दूसरा तत्व यानी Cu, और Cu का लवण क्या है बच्चों? SO4। तो Fe, Cu और SO4 को हटा करके SO4 के साथ मिल जाएगा, बना के FeSO4 बनाएगा प्लस Cu बनाएगा, तो इसे हम विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। नेक्स्ट द्विविस्थापन, अगर यही काम दो बार हो तो उसे हम द्विविस्थापन अभिक्रिया कहेंगे। द्विविस्थापन अभिक्रिया में अभिकारक के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है, इसे द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे N O two, N A two S O four plus B A C L two is equals to B A S O four plus two N A C L. Question number 19, silver के शोधन में सिल्वर नाइट्रेट के विलयन से सिल्वर प्राप्त करने के लिए कॉपर धातु द्वारा विस्थापन किया जाता है। इस प्रक्रिया के लिए अभिक्रिया लिखिए। सिल्वर के शोधन में जल सिल्वर नाइट्रेट के विलयन में कॉपर मिलाया जाता है तो यह सिल्वर को विस्थापित कर देता है, क्योंकि कॉपर सिल्वर से अधिक क्रियाशील होता है। एग्जाम्पल है सिल्वर नाइट्रेट 2 AgNO3, यहाँ पे 3 लिखेंगे सारे बच्चे, NO3 प्लस इसमें हमने कॉपर मिला दिया तो कॉपर जो है वो NO3 लवण के साथ मिल जाएगा और Ag को हटा देगा। CuNO3 whole twice plus two Ag। Next question 20, अवक्षेपण अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं? उदाहरण देकर समझाइए। वह अभिक्रिया जिसमें अवक्षेप का निर्माण होता है अवक्षेपण अभिक्रिया कहलाती है। Example Na2SO4 plus BaCl2 is equal to BaSO4 plus 2NaCl। यहाँ पर सोडियम सल्फेट बेरियम क्लोराइड के साथ क्रिया करके बेरियम सल्फेट व सोडियम क्लोराइड बना रहा है और अवक्षेपण, अवक्षेप कौन से बने यहाँ पे? NaCl।
क्वेश्चन नंबर 21, ऑक्सीजन के योग या ह्रास के आधार पर निम्न पदों की व्याख्या कीजिए व प्रत्येक के एक उदाहरण दीजिए। उपचयन क्या होता है? वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीजन में वृद्धि हो उपचयन कहलाती है। मतलब ऑक्सीजन जिसमें बढ़े उसे हम उपचयन कहते हैं। जैसे कि Cu plus H two O is equals to Cu plus H two, Cu plus H two O is equal to two C U plus H two, two C U O plus H two. तो यहाँ पे ऑक्सीजन में वृद्धि हो जाएँगी, एक से दो हो जाएगी ऑक्सीजन, इसलिए इसे उपचयन कहते हैं। अपचयन में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। जैसे एग्जाम्पल है C U O plus H two, यह मिलकर के C U plus H two बनाएगा, ओ को यहाँ पर कैंसिल कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 22, एक भूरे रंग का चमकदार तत्व X को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है। इस तत्व X का नाम एवं उस काले रंग के यौगिक का नाम बताइए। भूरे रंग का चमकदार तत्व कौन सा होगा बच्चों? कॉपर होगा। और यौगिक का नाम क्या होगा? Copper oxide. भूरे रंग का कौन सा होता है? कॉपर होता है, और जलने के बाद वह काला हो जाता है, जिसे कहते हैं copper oxide. Question number 23, निम्न अभिक्रियाओं में उपचयित और अपचयित पदार्थों की पहचान कीजिए। अब आपको बताना है कि उपचयित क्या हो रहा है और अपचयित क्या हो रहा है। उपचयित मतलब वहां से वहां पे ऑक्सीजन की वृद्धि होगी और अपचयित मतलब वहां पे ऑक्सीजन की कमी होगी। Example is four N A plus O two is equals to two N A two O. अब बताइए यहाँ पे ऑक्सीजन अपचयित हो रहा है और सोडियम उपचयित हो रहा है, क्योंकि सोडियम के साथ ऑक्सीजन जाकर के मिला तो उसमें ऑक्सीजन की वृद्धि हो गई, इसलिए वह उपचयित हो गया, और O2 अपचयित हो गया क्योंकि उसकी कमी हो गई। Next, C U O plus H two is equals to C U plus H two O. यहाँ पर बच्चों कॉपर में से ऑक्सीजन हट गया इसलिए वह अपचयित हो गया और H2 में जाके जुड़ गया इसलिए H2 उपचयित हो गया। Next, C plus O two is equals to C O two.
कॉपर यहाँ पर उपचयित हुआ क्योंकि उसमें ऑक्सीजन ऐड हो गई और ऑक्सीजन अपचयित हो गया क्योंकि वह कम हो गई। क्वेश्चन नंबर 24, लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं? उत्तर, लोहे की वस्तुओं को जंग से बचाने के लिए हम इनको पेंट करते हैं। पेंट वस्तु को नमी के सीधे संपर्क के आने से बचाता है जिससे जंग नहीं लगता। क्वेश्चन नंबर 25, तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है? तेल एवं वसायुक्त खाद्य सामग्री वायु के सीधे संपर्क में अधिक समय तक रहने पर उपचयित हो जाती है, मतलब कि वहाँ पे ऑक्सीजन एड ऑन हो जाता है, अननेसेसरी ऑक्सीजन आकर के ऐड हो जाती है। कर अपना स्वाद व गंध बदलकर विक्रीकृत हो जाते हैं, जिससे उनका स्वाद और गंध बदल जाती है क्योंकि ज़्यादा ऑक्सीजन आ गया है संपर्क में रहने से। अतः तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित किया जाता है, इसलिए उन्हें नाइट्रोजन के संपर्क में रखा जाता है ताकि ऑक्सीजन उसमें ऐड ना हो पाए। क्वेश्चन नंबर 26, निम्न पदों का वर्णन कीजिए तथा प्रत्येक का एक-एक उदाहरण दीजिए। संक्षारण, वायुमंडल द्वारा धातु की सतह पर नवीन यौगिक का बनना तथा धीरे-धीरे क्षरण होने की प्रक्रिया संक्षारण कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल, लोहे पर जंग लगना, लोहे पर ऑटोमेटिकली एक भूरे कलर की परत जमने लगती है, एक यौगिक होता है ये जिससे धीरे-धीरे लोहा खराब होने लगता है। संक्षारण को से बचाए बचाव के उपाय क्या-क्या आपके पास ऑप्शन है लोहे को संक्षारण से बचाने के लिए? फर्स्ट है तेल या ग्रीस लगाना। चाकू, कैंची आदि औजारों पर ग्रीस या तेल लगाने से उन पर जंग नहीं लगती। सेकेंड ऑप्शन पेंट या वार्निश करना, यह सबसे प्रचलित तरीका है। गैल्वीकरण, लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया गैल्वीकरण कहलाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों ये। गैल्वीकरण से आप क्या समझते हैं? लोहे पर जिंक की या जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया गैल्वीकरण कहलाती है। मिश्र धातु, मिश्र धातु संक्षारण प्रतिरोधी होती है, मतलब एक धातु के ऊपर आप मिश्र धातु लगा देंगे तब भी धातु का संक्षारण बचाया जा सकता है। विकृत गंधिता, उपचयित होने पर तेल एवं वसा विकृत गंधी हो जाते हैं। मैंने आपको बताया उनमें ऑक्सीजन ऐड हो जाती है तथा उनके स्वाद एवं गंध बदल जाते हैं। यह घटना विकृति गंधिता कहलाती है। तेलीय एवं वसायुक्त खाद्य सामग्रियों में उपचयन रोकने वाले पदार्थ मिलाए जाते हैं जिससे विकृति गंधिता नहीं होती। और यह उपचयन रोकने वाले पदार्थों में से एक नाम क्या होगा बच्चों? नाइट्रोजन। अगर आप नाइट्रोजन को ऐड कर देंगे तो यह खराब नहीं होगा। जैसे कि चिप्स के पैकेट जो होते हैं उनमें भी नाइट्रोजन भरी जाती है।
क्वेश्चन नंबर 27, रासायनिक अभिक्रिया दर क्या है? इसको प्रभावित करने वाले कारकों को समझाइए तथा इसकी इकाई लिखो। रासायनिक अभिक्रिया दर, किसी रासायनिक अभिक्रिया की दर इकाई समय अंतराल अभिकारक अथवा उत्पाद के सांद्रण हुए परिवर्तन के बराबर होती है। क्या होती है अभिक्रिया की दर? अभिकारक या उत्पाद के सांद्रण में परिवर्तन बटे समय अंतराल। इकाई समय अंतराल में, मतलब एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल में अभिकारक या उत्पाद, या तो वो पार्टिसिपेंट्स हो या प्रोडक्ट हो, उनके सांद्रण में परिवर्तन की दर ही अभिक्रिया की दर कहलाती है। अभिक्रिया दर की इकाई क्या होगी बच्चों? मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड प्रभावित करने वाला कारक। अभिकारकों की सांद्रता, सांद्रता बढ़ने पर अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है। ताप, ताप बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है। पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है। दाब, दाब बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है। विकिरणों का प्रभाव, कुछ अभिक्रियाएं प्रकाश की उपस्थिति में तेजी से संपन्न होती है। क्वेश्चन नंबर 28, फोटोग्राफी का आधारभूत सिद्धांत लिखिए। फोटोग्राफी का आधारभूत सिद्धांत, फोटोग्राफी का आधारभूत सिद्धांत प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया है। कैसी अभिक्रिया है? प्रकाश रासायनिक, केमिकल भी है और प्रकाश भी होता है इसमें। फोटोग्राफिक फिल्म पर सिल्वर ब्रोमाइड का लेप लगा होता है। फोटोग्राफिक जो फिल्म होती है उसके ऊपर एक लेयर लगी रहती है सिल्वर ब्रोमाइड की, AgBr की, जो प्रकाश संवेदी होता है। जैसे ही कमरे में फोटो खींचते हैं, प्रकाश इस फिल्म पर अभिक्रिया कर सिल्वर बनाता है। यह जो लेप होता है प्रकाश संवेदी होता है और आप जैसे ही एक फोटो खींचते हैं प्रकाश इस फिल्म पर पड़ता है और उससे सिल्वर बनाता है। इसलिए अभिक्रिया कैसी होगी? AgBr is equals to प्रकाश की उपस्थिति में two A G plus B R. Silver बनाने के कारण वह भाग काला पड़ जाता है जहां प्रकाश पड़ता है और इस प्रकार फोटो बन जाती है। इसी के साथ हमारा चैप्टर 1 कंप्लीट होता है।